अस्सलाम वालेकुम dear friends, political science class 12th के Lecture 2 में आपका welcome है। इससे पहले जो हमने लेक्चर दिया था that was only introduction. आज के लेक्चर में हम यूनिट फर्स्ट में जो पहला क्वेश्चन है उसको हम डिस्कस करेंगे। तो as you already know that unit first is Cold War era in world politics. तो इसमें हम डिस्कस करेंगे कि Cold War क्या था और Cold War किन दो ब्लॉक्स के दरमियान या किन दो कंट्रीज के दरमियान हुआ था। तो डियर फ्रेंड्स, आपको याद होना चाहिए जो फर्स्ट वर्ल्ड वार था वो स्टार्ट हुआ था 1914 से लेकर 1918 तक, 1914 से लेकर 1918 तक वो फर्स्ट वर्ल्ड वार था। और सेकंड वर्ल्ड वार जो शुरू हुआ था that was 1939 to 1945। 1939 से लेकर 1945 तक वर्ल्ड वार सेकंड चल रहा था, जिसकी, जिसका एंड हुआ था जब अमेरिका ने हिरोशिमा और नागासाकी के ऊपर एटम बॉम्ब गिराया था। तो ये थोड़ा हमें बैकग्राउंड में जाना है कि जो सेकंड वर्ल्ड वार था, सेकंड वर्ल्ड वार में दुनिया में दो ब्लॉक्स थे। एक ब्लॉक था जिसको हम एलाइड पावर्स कहते थे, एलाइड पावर्स। एलाइड पावर्स में कौन था? यूएसए यानी अमेरिका, यूएसएसआर जिसको प्रेजेंटली हम रशिया कहते हैं, फ्रांस, यूके, पोलैंड और नॉर्वे। इनको हम कहते थे एलाइड पावर्स। यानी कहने का मतलब यह है कि जो यूएसए यानी अमेरिका और रशिया जो था, या जो फ्रांस था, या जो यूके और पोलैंड जो था, ये एक ब्लॉक में थे और ये फ्रेंड थे। और इनका एनिमी, इनका दुश्मन था दूसरा ग्रुप जिसको हम कहते थे एक्सिस पावर्स। एक्सिस पावर्स में जर्मनी था, जहां आपने हिटलर का नाम सुना होगा, इटली था जहां पे मुसोलिनी था, और जापान था और रोमानिया था। तो ये कुछ मेन कंट्रीज है एक्सिस पावर्स में, एक जर्मनी, दूसरा इटली, तीसरा जापान और चौथा रोमानिया। इनको हम कहते थे एक्सिस पावर्स। तो इनका दुश्मन कौन था? Allied powers. Allied powers में कौन था? USA, USSR, France, UK, Poland and Norway. तो इन दो ब्लॉक्स के दरमियान, या हम कहेंगे इन दो ग्रुप्स के दरमियान ये वॉर चल रहा था, जिसको हम हिस्ट्री में वर्ल्ड वार सेकंड के नाम से जानते हैं। तो वर्ल्ड वार सेकंड में काफी तबाही हुई, काफी नुकसान हुआ, इंसानों की जान जाया हो गई, करोड़ों अरबों रुपए का प्रॉपर्टी डिस्ट्रॉय हो गया। और इसके साथ-साथ जो फ्रांस और यूके था, इनको काफी ज्यादा नुकसान हुआ इस सेकंड वर्ल्ड वार में। यहां इनको मिलिट्री लॉस भी हुआ और इनको इकोनॉमिक लॉस भी हुआ। इसके बाद एलाइड पावर्स में दो सुपर पावर बचे, एक था यूएसए और दूसरा था यूएसएसआर।
क्योंकि सेकंड वर्ल्ड वार में जर्मनी की भी हार होती है, इटली की भी हार होती है और जापान की भी। तो इस तरह जो एक्सिस पावर्स है वो पूरी तरह से खत्म हो चुका था। अब हमारे पास सिर्फ एलाइड पावर्स थे और एलाइड पावर्स में भी फ्रांस और यूके जो था उनको काफी इकोनॉमिकल और मिलिट्री लॉस हुआ था। तो वहां पे बचे सिर्फ दो पावर, एक था यूएसए, दूसरा था यूएसएसआर। तो ये यूएसए और यूएसएसआर जो है ये पहले दोस्त थे, जब तक सेकंड वर्ल्ड वार चल रहा था तब तक ये दोस्त थे, लेकिन उसके बाद जो ही सेकंड वर्ल्ड वार एंड हुआ इन दो के बीच में एक टेंशन, एक कॉन्फ्लिक्ट शुरू हुआ और इस टेंशन और इस कॉन्फ्लिक्ट को हम Cold War के नाम से जानते हैं। तो ये याद रखना चाहिए कि 1945 तक ये दो कंट्रीज जो थी यूएसए और यूएसएसआर, ये एक दूसरे के दोस्त थे। इनका एक दुश्मन था, वो था जर्मनी और इटली। लेकिन जो ही सेकंड वर्ल्ड वार एंड हुआ इसके बाद इन दो कंट्रीज के दरमियान यानी यूएसए और यूएसएसआर के दरमियान भी एक किस्म की वॉर, एक किस्म का जंग शुरू हुआ, या हम कहेंगे एक किस्म का कॉन्फ्लिक्ट शुरू हुआ जिसको हम Cold War के नाम से जानते हैं। तो Cold War की जो टर्म है, Cold War की जो डेफिनेशन है, इसमें हम अगर बात करेंगे तो ये बेसिकली बर्नार्ड ब्रूच था, एक अमेरिकन स्टेट्समैन बर्नार्ड ब्रूच, जिसने Cold War की टर्म दी थी और बाद में इस टर्म को पॉपुलराइज किया प्रोफेसर लिपमैन ने, प्रोफेसर लिपमैन ने। तो बर्नार्ड ब्रूच जो था उसने ये टर्म दी थी, लेकिन बाद में इस टर्म को पॉपुलर किया प्रोफेसर लिपमैन ने। और हिंदुस्तान का जो पंडित जवाहरलाल नेहरू यानी प्राइम मिनिस्टर जो था उसने भी Cold War को डिफाइन किया as a brain war, nerve war और ए प्रोपेगेंडा वार। तो उसने कहा था जो Cold War है ये बेसिकली एक ब्रेन वार है, एक नर्व वार है और एक प्रोपेगेंडा वार है। क्योंकि Cold War बेसिकली इसमें कोई डायरेक्ट फाइट नहीं चली थी इन दो कंट्रीज के दरमियान, बल्कि इन दो कंट्रीज के दरमियान एक ब्रेन वार था, एक हम कहेंगे प्रोपेगेंडा वार था, जिसमें ये एक दूसरे के ऊपर जो अटैक करने का सोच रहे थे, अटैक करने की साजिश कर रहे थे, लेकिन अटैक नहीं कर रहे थे। इसीलिए जब हम Cold War को डिफाइन करते हैं तो हम कहते हैं it is a war, it is a war in which no blood was shed, no bullet was fired. It is a war in which no blood was shed, no bullet was fired, But the world was on the brink of war, but the world was on the brink of war. यानी Cold War को हम ऐसे डिफाइन करेंगे कि एक ऐसा वॉर था जिसमें कोई खून नहीं बहा, no blood was shed, no bullet was fired, कोई गोली नहीं चली, लेकिन ऐसा लग रहा था कि पूरी दुनिया on the brink of war, पूरी दुनिया बारूद के ढेर पे खड़ी है, कभी भी इसमें आग लग सकती है तो दुनिया खत्म हो जाएगी। क्योंकि ये जो Cold War था ये बेसिकली दो कंट्रीज के दरमियान नहीं था, ये दो ब्लॉक्स के दरमियान था। तो जब हम ब्लॉक की बात करते हैं तो ये दो ब्लॉक्स हमारे पास, एक कैपिटलिस्ट ब्लॉक है और दूसरा कम्युनिस्ट ब्लॉक। कैपिटलिस्ट ब्लॉक की अगर हम बात करते हैं तो कैपिटलिस्ट ब्लॉक उस ब्लॉक को कहते हैं जो कैपिटलिज्म फिलॉसफी को मानते थे, जो कहते थे कि हमें प्राइवेटाइजेशन को, को प्रमोट करना चाहिए, हमें मार्केट इकोनॉमी को प्रमोट करना चाहिए, हमें एफडीआई को प्रमोट करना चाहिए, हमें मल्टी नेशनल कंपनीज को बढ़ाना चाहिए और हमें अपनी वेल्थ को इंक्रीज करना चाहिए, अपनी प्रॉपर्टी को इंक्रीज करना चाहिए। ये जो प्राइवेटाइजेशन के सपोर्टर थे, इसलिए इसको बोलते थे कैपिटलिस्ट ब्लॉक या इसको हम बोलते हैं वेस्टर्न ब्लॉक। इसमें यूएसए था, इसमें यूके था, इसमें फ्रांस था, इसमें स्पेन था, इसमें वेस्ट जर्मनी था। इसको हम बोलते थे कैपिटलिस्ट ब्लॉक या वेस्टर्न ब्लॉक। तो दूसरा ब्लॉक जो बना that is called communist bloc. तो कम्युनिस्ट ब्लॉक में यूएसएसआर था, पोलैंड था, ईस्ट जर्मनी था, हंगरी था, बल्गेरिया था, रोमानिया था। तो इस तरह जब हम देखते हैं सेकंड वर्ल्ड वॉर में अलाइड पावर्स और एक्सिस पावर दो ब्लॉक्स थे, लेकिन उस सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद दो और ब्लॉक्स शुरू हो गए, कैपिटलिस्ट ब्लॉक और कम्युनिस्ट ब्लॉक। कैपिटलिस्ट ब्लॉक का जो, अ, लीडर था वो था यूएसए और कम्युनिस्ट ब्लॉक का जो लीडर था वो था यूएसएसआर। हम आपको एक, अ, मैप दिखाएंगे यहाँ पे जिससे आपको ये अच्छी तरह समझ आएगा। देखिए आपके सामने ये जो मैप है इस वक्त जो रेड कलर में है, यहाँ पे दिखा रहा है रेड कलर में जो है, it is called Warsaw Pact members. यानी वार्सा पैक्ट एक एग्रीमेंट यूएसएसआर ने किया था जिसमें उन्होंने अपने साथ एक ब्लॉक जो बनाया था जिसको हम, अ, कम्युनिस्ट ब्लॉक कहते हैं। तो ये सारे मेंबर्स, इनको नाम पड़ गया था वार्सा मेंबर्स। तो इसमें आप देखिए यहाँ पे रशिया है, मॉस्को जो है यहाँ पे दिखा रहा है राइट में, यूएसएसआर, उसके बाद पोलैंड है, उसके बाद ईस्ट जर्मनी है, उसके बाद हंगरी है, उसके बाद रोमानिया है, उसके बाद बल्गेरिया है। तो ये सारे जो है रेड कलर में जो आपको दिख रहा है ये वार्सा पैक्ट के मेंबर्स है, यानी ये, ये बेसिकली कम्युनिस्ट ब्लॉक है। और यहाँ येलो कलर जो है, येलो कलर में आप देखेंगे नेटो मेंबर्स। तो नेटो में आपको यहाँ पे नजर आएगा यूएसए, उसके बाद फ्रांस नजर आएगा, उसके बाद ब्रिटेन नजर आएगा, उसके बाद नॉर्वे नजर आएगा, उसके बाद वेस्ट जर्मनी आपको नजर आएगा और उसके बाद आपको स्पेन। तो ये जितना भी येलो कलर में आपको दिख रहा है ये सारा जो है ये नेटो मेंबर्स है, यानी ये वो ब्लॉक है, इसमें यहाँ से टर्की भी है, ग्रीस भी है, तो ये कैपिटलिस्ट ब्लॉक है। तो अदर कंट्री जो ग्रीन में आपको युगोस्लाविया यहाँ पे नजर, ये अदर कंट्रीज है या जो यहाँ पे व्हाइट में दिखा रहा है, तो बहुत कम ऐसे कंट्री थी जो दो ब्लॉक्स के मेंबर नहीं थे। तो रेड कलर जो यहाँ पे आपको दिख रहा है, ये रेड कलर जो है ये आप समझो ये कम्युनिस्ट ब्लॉक था, और जो येलो कलर है ये येलो कलर जो है ये जो है यूएसए का ब्लॉक था। तो इन दो ब्लॉक्स के बीच में ये जो है Cold War शुरू हुआ था। अब ये कैपिटलिस्ट ब्लॉक जो है जिसकी सरबराही यूएसए कर रहा था, ये बेसिकली कैपिटलिज्म को प्रमोट करते थे, प्राइवेट ओनरशिप चाहते थे, फ्री मार्केट की बात करते थे, ये फैक्ट्रीज, ये जो है मल्टीनेशनल कंपनीज जो है उसकी बात करते थे। और जो यूएसएसआर था ये बेसिकली ये चाहते थे कि जो मीन्स ऑफ प्रोडक्शन है वो स्टेट के कंट्रोल में होना चाहिए, ये सोशलिज्म को प्रमोट करना चाहते थे, ये पब्लिक ओनरशिप की बात करते थे, ये कंप्लीटली जो है प्राइवेटाइजेशन जो है या मार्केट इकोनॉमी जो है या मल्टीनेशनल कंपनी जो है उसको अपोज करते थे। तो इस तरह से ये बेसिकली एक आइडियोलॉजिकल वॉर था, आइडियोलॉजिकल वॉर, जहां से एक साइड कैपिटलिज्म था और दूसरे साइड से सोशलिज्म था। तो इन दो कंट्रीज के दरमियान जो वॉर शुरू हुआ था ये सोशलिज्म और कैपिटलिज्म जो है इस आइडियोलॉजी का भी हम वॉर मानते हैं।